Hello everyone, welcome to IASPCS Simplified. और ये जो लेक्चर नंबर 9 है, ठीक है, साइंस के पोर्शन में जो मैं Ghatnachakra Physics करा रहा हूँ उसकी लेक्चर नंबर 9 है ये। इससे पहले ऑलरेडी मैंने thermodynamics, heat, wave, wave motion, kinematics, unit and dimension ये सब करा रखा हूँ। ऑप्टिक्स की मैंने थ्योरी करा रखी है, हालांकि वो पार्शियल थ्योरी है, बट मैं आगे जाके उसको पूरी कंप्लीट करूँगा। 100 प्लस क्वेश्चन उसमें करेंगे। अब ये जो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है वो हो रहा है Sound का, ठीक है। आप exam में जाना, कोई किसी भी exam में जहाँ General Science कंसर्न है ना, वहाँ पे ये क्वेश्चन आपको ऑब्वियसली हर exam में दिखेगी, ठीक है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं Sound से। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आपको मेरा कंटेंट सही लग रहा है तभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, नहीं तो आप रिपोर्ट भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए Sound से स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग Sound पे पढ़ते हैं। Sound क्या है? एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो which produce a hearing sensation, जो हमें सुनने की क्षमता प्रदान करती है, ठीक है। Sound ट्रेवल, ट्रैवल करता है, Sound जो ट्रैवल करता है ना एक वेव के फॉर्म में करता है, ठीक है। और कोई भी ऑब्जेक्ट जो वाइब्रेटिंग है ना वो Sound प्रोड्यूस करेगा ही करेगा, ठीक है। अब एक चीज समझ लीजिए, Sound जो होता है ना उसको एक मटेरियल मीडियम चाहिए ही चाहिए प्रोपगेशन के लिए। अगर एक मटेरियल मीडियम नहीं है, मान लो एक, एक कमरा है, उसकी सारी मटेरियल मीडियम एयर तक को हम हटा देते हैं उस कमरे से, वैक्यूम क्रिएट कर देते हैं, तो क्या आपको सुन पाओगे? नहीं, आप चिल्लाते रह जाओगे, सामने वाला नहीं सुन पाएगा, ठीक है। तो Sound को एक मटेरियल मीडियम चाहिए प्रोपगेट करने के लिए, प्रोपगेट करने के लिए मतलब ट्रैवल करने के लिए, एक ईयर से दूसरे ईयर तक, एक माउथ से दूसरे ईयर तक, सोर्स से सिंक तक, ठीक है। अब वो Sound जो है वो जो जिस मीडियम से ट्रैवल करता है ना उसको हम लोग कहते हैं मीडियम, सिंपल सी बात है। और एक चीज़ याद रखिएगा, इससे पहले मैंने वेव्स पढ़ाया, आप वेव्स एक बार जाके देख लेना, वेव वाले पोर्शन को देखोगे तो आपको Sound ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ एक बार वेव के चैप्टर को देख लेना, इसके जस्ट पीछे मैंने पढ़ाया है। तो Sound वेव जो है एक मैकेनिकल वेव है, ठीक है। एक चीज़ और समझते हैं कि Sound के लिए मीडियम क्या-क्या हो सकता है। तो Sound तीनों के तीनों मीडियम में प्रोपगेट कर सकती है, वो सिर्फ मीडियम होना चाहिए, सॉलिड में भी, लिक्विड में भी या गैस में भी। एकदम मस्ट है कि मीडियम होना ही चाहिए, मीडियम कोई सा भी हो चलेगा। Sound जो है वो ट्रांसमिट करती है गैस के थ्रू, प्लाज्मा के थ्रू एंड लिक्विड के थ्रू थ्रू। अगर वो gas, plasma, plasma mean semi liquid manner में जो रहता है, एंड लिक्विड से अगर वो चलेगी, फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर समझ सकते हो, solid, liquid, gas and plasma. तो अगर गैसियस या प्लाज्मा या लिक्विड से अगर वो ट्रैवल कर रही है ना तो वो लॉन्गिट्यूडनल वेव की तरह ट्रैवल करेगी, ठीक है। मैंने आपको बताया लॉन्गिट्यूडनल लैटिट्यूडनल वेव एकदम बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, बहुत ज़्यादा टाइम दिया है, और जितने सारे एमसीक्यू, 50 प्लस एमसीक्यू मैंने उसमें कराया है इससे पहले वाले चैप्टर में वेव मोशन में, आप एक बार जाके देख लेना, ठीक है। लेकिन अगर वो सॉलिड से प्रोपगेट करेगा ना तो वो longitudinal as well as transverse wave होगा। अब मैं आपको एक छोटा सा डिफरेंस बता देता हूँ।
अगर वो सॉलिड से प्रोपगेट कर रहा है तो वो ट्रांसवर्स वेव की तरह प्रोपगेट करेगा, एज वेल एज वो जैसे, जैसे कॉइल में होता है, ठीक है। तो समझ लीजिए जैसे ट्रांसवर्स वेव में वो इस तरीके से भी प्रोपगेट करेगा। तो याद रखिएगा, अगर सॉलिड में प्रोपगेशन चाहिए तो longitudinal as well as transverse wave की तरह प्रोपगेट करेगा। अगर हम सिर्फ गैस की बात करेंगे या प्लाज्मा या लिक्विड की बात करेंगे तो लॉन्गिट्यूडनल वेव की तरह प्रोपगेट करेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब समझते हैं स्पीड ऑफ Sound क्या है। तो स्पीड ऑफ Sound जो है, Sound का स्पीड डिपेंड करता है नेचर ऑफ द मीडियम पे जिससे वो प्रोपगेट कर रहा है, ठीक है। मतलब Sound किस स्पीड से जाएगा वो उसके नेचर ऑफ द मीडियम, कि वो किस मीडियम से जा रहा है उस पर वो डिपेंड करेगा, हाईली डिपेंड करेगा। अब, अब जब वो हाईली डिपेंड करेगा मतलब क्या है कि अगर हम एक मीडियम में रखेंगे तो Sound की स्पीड कुछ और होगी, दूसरे मीडियम में रखेंगे तो Sound की स्पीड कुछ और होगी। पानी के अंदर जाके चिल्लाओ तो कोई कह-, थोड़ी कम सुनाई देगी, एयर में आके बोलो तो ज़्यादा सुनाई देगी, स्टील में आके बोलो ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा सुनाई देगी। या आगे हम समझेंगे किस मीडियम में कितना करता है, ठीक है। तो एक चीज़ समझ लीजिए कि गैस की अगर हम बात करें ना तो Sound सबसे स्लो प्रोपगेट करता है गैस में। क्यों? क्योंकि उसकी मटेरियल्स जो होती है ना वो दूरी दूरी पे होती है, उसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स है ना वो दूरी दूरी पे होती है। Sound needs a material medium for its propagation, तो इसीलिए इसमें सबसे स्लो प्रोपगेट करती है। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं। गैस में ज़्यादा फास्टर करेगी एज कंपेयर टू लिक्विड, ठीक है। Sound की स्पीड फास्टेस्ट होती है सॉलिड में, इस चीज़ का ध्यान रखना है। Sound की स्पीड फास्टेस्ट होती है सॉलिड में। और मैंने आपको पहले भी बताया कि sound need material medium for its propagation, तो वो वैक्यूम में प्रोपगेट नहीं करेगी। अब यही एक फैक्ट्स है कि Sound की जो स्पीड होगी ना वो 15 टाइम ज़्यादा होगी एयर के कंपेरेटिवली, ठीक है। तो अगर एयर में उसकी स्पीड एक्स है तो Sound की स्पीड स्टील में, अगर एयर में एक्स स्पीड है तो स्टील में इसकी स्पीड हो जाएगी फिफ्टीन एक्स। तो आप समझ सकते हो 15 गुना ज़्यादा रफ्तार से आपको सुनाई देगा। तो क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे मीडियम जो आ रहा है वो सॉलिड आ जा रहा है, यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल्स है, एयर मॉलिक्यूल्स थोड़े थोड़े दूरी पे होता है, स्टील में कॉम्पैक्टली पैक्ड होता है, ठीक है। समझ रहे हैं ना डिफरेंसेस। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब Sound की स्पीड है ना वो टेम्परेचर पे भी डिपेंड करती है। अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो Sound की स्पीड, तो टेम्परेचर अगर हम बढ़ाते हैं तो स्पीड ऑफ Sound बढ़ जाती है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि जैसे गर्मी में क्या होता है ना, गर्मी में जो एयर मॉलिक्यूल्स होता है ना वो बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है, ठीक है, वो वाइब्रेट ज़्यादा करता है, मतलब स्पिनिंग उसकी ज़्यादा होती है। तो वाइब्रेशंस जितनी ज़्यादा होगी ना इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस के बीच में, तो मॉलिक्यूलर्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में जितना भी वाइब्रेशंस होगी ना उसकी वजह से क्या होगा, Sound, तो Sound की स्पीड बढ़ेगी, क्योंकि Sound क्या है, एक वाइब्रेशन ही तो है।
तो समर सीजन में स्पीड ज़्यादा होती है Sound की विंटर सीजन से, ठीक है। अब देखिए humidity of air plays a very important role in the speed of sound. बिल्कुल ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा रोल प्ले करेगी। The sound speed in humid air is more than that of the dry air. क्यों ऐसा क्यों होता है? तो कारण सिर्फ एक सा है, ह्यूमिड एयर में क्या होगा, वाटर ड्रॉपलेट्स आ जाएंगे। वाटर ड्रॉपलेट्स आ जाएंगे मतलब क्या, उसमें ज़्यादा मटेरियल मीडियम बढ़ जाएगी, दैट्स वाई। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए डिफरेंट डिफरेंट Sound की स्पीड, डिफरेंट डिफरेंट Sound की स्पीड देखेंगे डिफरेंट मीडियम्स में। अब देखिए एयर में देखते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस पे 331 मीटर पर सेकेंड है Sound की स्पीड। एयर में अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है, मान लो 22 डिग्री सेल्सियस हो गया तो 344 मीटर पर सेकंड हो गया। आपको ये याद रखना है, ठीक है। नॉर्मली 340 मीटर पर सेकंड और 344 मीटर पर सेकंड exam में यूज करना होता है। हाइड्रोजन अगर मीडियम है 25 डिग्री सेल्सियस पे तो उसकी स्पीड है बारह सौ चौरासी, twelve hundred eighty four metre per second. Sea water की बात करें at 25 degree Celsius it will be 1531 metre per second. तो आप समझ लो कि जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ रही है ना, देखिए डेंसिटी सी वाटर की ज़्यादा होती है तो स्पीड ज़्यादा हो रही है। एल्यूमिनियम की बात करें एट 25 डिग्री सेल्सियस तो चौंसठ सौ बीस, six thousand four hundred and twenty metre per second will be the speed of sound. Iron at 25 degree Celsius will be 5950, 5950 metre per second speed of sound per second, speed of sound per second. Steel के केस में बात करेंगे सेम एट पच्चीस डिग्री, अच्छा पच्चीस डिग्री सेल्सियस क्यों ले रहा है, क्योंकि नॉमिनल रूम टेम्परेचर मान के चल रहा है, तो ये हो जाएगी 5960 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो आप देख सकते हो स्टील में यहाँ पे मैक्सिमम है और कैसे कैसे स्पीड ऑफ Sound बढ़ रही है जब जब भी मॉलिक्यूल्स इतने क्लोज आते जा रहे हैं या डेंसिटी बढ़ रहा है उस चीज़ का, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं फ्रीक्वेंसी रेंज Sound का क्या क्या होता है। तो sound waves have been classified into three types, तीन तरीके से होता है। एक होता है ऑडिबल Sound वेव, एक होता है इंफ्रासोनिक, एक होता है अल्ट्रासोनिक, ठीक है। ये तीनों Sound वेव होता है। अब तीनों Sound वेव किसके लिए नॉर्मल, किसके लिए एबनॉर्मल होता है, ये समझते हैं। ऑडिबल Sound वेव जो हम लोग, जिस चीज़ को हम लोग सुन पाए, ठीक है। तो हमारा जो ईयर जिसके, जिस चीज़ के लिए कैपेबल है उसी को कहते हैं audible sound wave. Capability of our ear to hear the particular range of frequency is known as audible sound wave. तो फ्रीक्वेंसी रेंज क्या है, आपको ये एकदम याद रखना है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, 20 हर्ट्ज से 20 kilo hertz will be the is the audible sound wave, ठीक है। अब हम लोग इंफ्रासोनिक वेव की बात करेंगे। इंफ्रा कहता है frequency of such sound wave is below the frequency of audible sound wave. Infra means होता ही है, एक मिनट मुझे कलर चेंज करने दीजिए। इंफ्रा का मीन्स हुआ लेस, तो less than audible sound wave, तो लेस देन 20 हर्ट्ज याद रखिए। ऑडिबल है, ऑडिबल क्या है, अगर ऑडिबल Sound वेव की हम फ्रीक्वेंसी की बात करें तो 20 किलो हर्ट्ज से लेके 20 हर्ट्ज तक, ठीक है, ये ऑडिबल Sound वेव है। अब अगर, अगर फ्रीक्वेंसी लेस देन 20 हर्ट्ज है तो ये हो गया इंफ्रासोनिक, ठीक है। और इसी में अगर अल्ट्रा की बात करें हम तो frequency greater than 20 kilo hertz हो जाएगा, ठीक है। ये हम लोग आगे बात करेंगे। तो ये अल्ट्रा, अल्ट्रासोनिक वेव हो गया, ये इंफ्रासोनिक वेव हो गया, और ये हो गया आपको ऑडिबल वेव जो हम लोग सुनते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा बात है, देखिए अब कुछ है नहीं, बस आपको इतना दिमाग ध्यान रखना है कि आपको उसको कॉम्प्लिकेट नहीं करना है चीज़ों को। 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज ध्यान रखो, लेस देन 20 किलो हर्ट्ज अगर हम लोग बात करें, 20 हर्ट्ज बात करेंगे तो हो जाएगा infrasonic, greater than 20 kilo hertz बात करेंगे, उस लिमिट से बाहर बात करेंगे तो हो जाएगा अल्ट्रासोनिक। तो हम लोग समझते हैं आगे, ठीक है। हाँ, तो ऑडिबल पता चल गया। अब हम लोग बात करेंगे इंफ्रासोनिक वेव की। तो फ्रीक्वेंसी जिसकी बिलो होगी 20 हर्ट्ज से उसको इंफ्रासोनिक वेव कहते हैं। अब हम लोग इसका सोर्सेस समझते हैं कहाँ कहाँ से आता है। तो sources of infrasound in nature includes volcanoes, volcano हो गया, एवलांचे हो गया, अर्थक्वेक हो गया एंड मेट्रोइड्स हो गया। इसीलिए तो रिक्टर स्केल में आप देखिए, अगर हमें पता चल पाता ये साउंड वेव, इसकी आवाज़ हमें आ पाती तो क्या हम लोग उसको पहले से प्रिकॉशंस नहीं ले लेते? तो ऐसा नहीं होता है। भूकंप आता है लेकिन हमें पता नहीं चलता कि भूकंप आ रहा है। क्यों? क्योंकि वो इंफ्रासोनिक वेव से आता है। इंफ्रासोनिक वेव हमारे कान में सुनाई नहीं देता, इसलिए हम लोग रिक्टर स्केल यूज़ करते हैं, लेकिन वो उसके स्ट्रेंथ यूज़ करने के लिए करते हैं, ठीक है। अब बहुत सारे जानवर हैं जो इंफ्रासोनिक सुन सकते हैं, ठीक है, जो इंफ्रासाउंड को सुन सकते हैं, जैसे वेल्स हो गए, एलिफेंट्स हो गए, राइनोज हो गए, हिपोज हो गए, जिराफ्स हो गए, एलिगेटर्स हो गए, स्क्विड हो गए, कटल फिश हो गए, ऑक्टोपस हो गए, इनमें पिजन्स भी। तो जैसे भूकंप आने वाला रहता है तो पिजन्स, हिपोज, राइनोज, जिराफ्स, ये सब भागने लगते हैं इधर उधर। तो इंसानों को पता चलता है कि हाँ ऐसे लोग क्यों भाग रहे हैं, तो क्योंकि वहाँ पे अर्थक्वेक का फीलिंग आ रहा है, अर्थक्वेक आने वाला है, बट ये हमें सुनाई नहीं दे रहा है। बट जो इंफ्रासोनिक वेव्स को सुन पाते हैं उनको समझ में आ रहा है कि हाँ ऐसा हो रहा है, ठीक है। अब देखा गया है, जनरली ऐसा ऑब्जर्व किया गया है कि अर्थक्वेक से पहले कुछ एनिमल जो होते हैं वो एबनॉर्मल बिहेव करने लगते हैं, जैसा मैं बता रहा था आपको, उसी को एबनॉर्मलिटी कहते हैं। हालांकि आप उनके लिए वो नॉर्मल है क्योंकि वो सही कर रहे हैं, क्योंकि भूकंप आने वाली है, बट हम लोग के लिए एबनॉर्मल है। Actually earthquake produces infrasound of low frequency before producing main shock wave which probably alerts the animal. तो उनको अलर्ट कर देता है, उनको पता चल जाता है कि यार अब तुम संभल जाओ, अब तुम संभल जाओ, नहीं तो दिक्कत होने वाली है। अब हम लोग अल्ट्रासोनिक वेव की बात करेंगे तो अल्ट्रासोनिक वेव 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा की बात करेंगे तो वैसी वेव जिसकी साउंड वेव की फ्रीक्वेंसी 20,000 किलो हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा है। Such sound waves are beyond the normal hearing. हमारे नॉर्मल हियरिंग से तो बियॉन्ड ही होगा क्योंकि हमारा रेंज ही है 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। आप उसके आगे की बात कर रहे हैं। अब कहते हैं लेकिन फिर भी यहाँ बहुत सारे जानवर होते हैं जो इस, जो इसको इमीट कर सकते हैं, जो इसको, इस साउंड को इमीट करते हैं, मतलब खुद से प्रोड्यूस करते हैं। तो कौन-कौन है? जैसे बैट्स हो गए, वेल्स हो गए, डॉल्फिन्स हो गए, माइस। कभी डॉल्फिन की विसल, विस्लिंग को सुनोगे ना, डॉल्फिन के विस्लिंग को सुनोगे ना तो आपको पता लगेगा इतनी सेंसिटिव होती है कि लगेगा आपका कान फट गया। हालांकि आप सुन नहीं सकते हो, बहुत चीज़ें उसकी सुन नहीं पाओगे क्योंकि वो अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है।
तो बैट्स याद रखिए, बैट्स भी अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं अपने प्रे को कैच करने के लिए, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं, ये एप्लीकेशन पार्ट भी वो पूछते हैं exam में, तो अब हम लोग इसको पढ़ते हैं। तो एप्लीकेशंस ऑफ अल्ट्रासोनिक वेव जानते हैं। अब जैसे मान लो एक डॉग का विसल जो होता है, ठीक है, जो ट्रेनर्स रखते हैं, इसको गैल्टॉन विसल कहते हैं, ठीक है, is a whistle that emits ultrasonic sound for training of calling dogs. तो अगर डॉग्स को बुलाना है ना तो अल्ट्रासोनिक वेव प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो जो ट्रेनर्स होते हैं ना वो, वो जो गैल्टन विसल होता है उसको रखते हैं अपने पास, क्योंकि उसी से वो अल्ट्रासोनिक विसल बजाते हैं और उसको ट्रेन करते हैं, ठीक है। तो ये पहला हो गया इसका एप्लीकेशन। दूसरा समझते हैं, ultrasonic waves are widely used in the field of industrial and medicine. Medicine and industry में भी यूज होता है अल्ट्रासोनिक वेव्स, ठीक है। इमेज ऑफ हार्ट, हार्ट के इमेज के लिए is obtain by reflecting the ultrasonic waves from the different angle part of the heart. तो ठीक है, हार्ट के इमेज को देखने के लिए भी हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। This technique is known as echocardiography. Echocardiography that is हम लोग इको प्रोड्यूस कर रहे हैं, कार्डियो मतलब हार्ट की, हार्ट की इमेज को लेने के लिए, ठीक है। इसी को इको टेस्ट भी कहते हैं। अब ठीक है, और हार्ट के लिए पता चल गया, अल्ट्रासोनिक वेव्स हमको, अ, मेडिसिन एंड इंडस्ट्रियल फील्ड में यूज करते हैं, अल्ट्रासोनिक वेव से हम डॉग ट्रेन करते हैं, ठीक है। अगले आगे चलते हैं, ये सब एप्लीकेशंस और exam में डायरेक्ट पूछता है, जनरली exam में पूछता है इस तरीके के क्वेश्चन, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब देखिए अल्ट्रासोनिक वेव जो होता है ना वो यूज किया जाता है break down the kidney stones into smaller pieces. These pieces are excreted through the urine outside the body. अब देखिए किडनी का जो ऑपरेशन होता है ना, हम लोग पहला कोशिश करते हैं अल्ट्रा, उसमें क्या होता है जो स्टोन्स होता है, स्टोन्स होता है जो ऑक्सैलिक एसिड के कारण नॉर्मली बनता है, उसको हम लोग छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक करना चाहते हैं और उसको चाहते हैं कि यूरिन से निकल जाए, जरूरत ना पड़े ऑपरेशन, ऑपरेट करने का, ठीक है। तो नॉर्मली ऑक्सैलिक एसिड से बनता है ये, ठीक है। अब हम समझते हैं कि अब इस बोन्स को जो छोटा-छोटा जो ब्रेक करना है ना किडनी स्टोन्स को, तो उसके लिए हम लोग अल्ट्रासोनिक वेव यूज़ करते हैं, ठीक है। उसकी फ्रिक्वेंसी को इतनी ज़्यादा होती है कि उसको ब्रेक डाउन कर देती है बॉडी के अंदर और यो, वो यूरिन, यूरिन से एक्सक्रीट हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग अल्ट्रासाउंड की बात करते हैं। अल्ट्रासाउंड में भी यूज इसको करते हैं हम लोग to cleaning a zigzag tube. जो जिगजैग ट्यूब होता है उसको क्लीन करने के लिए अल्ट्रासोनिक वेव यूज़ करते हैं। सोनार आपको पता है, sound navigation and ranging, sound navigation and ranging, इसको ये डिवाइस जो है वो डिटरमाइन करता है डिस्टेंस जो कोई भी ऑब्जेक्ट का जो सी या वाटर में डेप्थ है। जैसे एक सबमरीन चल रहा है वाटर के अंदर, अब ऊपर से मान लो हमको कोई अटैक करना है हमको, अगर वो एनिमी का सबमरीन है तो हम कैसे करेंगे, तो हम उसको पहले अल्ट्रासोनिक वेव से, सोनार के टेक्निक से, that is sound navigation and ranging के टेक्निक से हम उसको भेजेंगे उस अल्ट्रासोनिक वेव को। अल्ट्रासोनिक की बात हो रही है, अल्ट्रासोनिक की मतलब ग्रेटर देन 20 किलो हर्ट्ज की बात हो रही है, तो हम उसको सेंड करेंगे और सेंड करते ही हम पता करेंगे अच्छा यहाँ पे ये इस शेप का कुछ जा रहा है, मतलब ये हमारा तो नहीं है, मतलब एनिमी का है, पहले वार्निंग देंगे फिर उड़ा देंगे, ठीक है। याद रखिएगा इन चीज़ों को। तो ये सारे एप्लीकेशंस थे अल्ट्रासोनिक वेव की। अब हम लोग पढ़ेंगे थोड़ा सा साउंड इंटेंसिटी के बारे में। कितना इंटरेस्टिंग टॉपिक है, I feel it very interesting. अब चलिए हम लोग बात करते हैं साउंड इंटेंसिटी के बारे में, ठीक है।
Sound इंटेंसिटी क्या होता है, डिफाइन करता है power carried by sound waves per unit area in a direction perpendicular to that area, ठीक है। याद रखिएगा, पावर, जैसे मान लीजिए Sound वेव है कोई भी, ठीक है, वो कितनी पावर कैरी कर रही है किसी एक डायरेक्शन में, जो जिस डायरेक्शन में वो प्रोपगेट कर रही है किसी एक एरिया में, जैसे हम समझते हैं, देखिए पेन से समझते हैं, मान लीजिए ये एरिया है, मान लो ये एक एरिया की बात हो रही है, ठीक है, तो मान लो Sound वेव्स यहाँ से यहाँ प्रोपगेट कर रही है बहुत सारी, ठीक है, तो ये जो प्रोपगेशन हो रहा है ना, तो इस पर्टिकुलर एरिया के लिए, इस पर्टिकुलर एरिया के लिए जितनी Sound वेव प्रोपगेट कर रही है, जितनी Sound वेव प्रोपगेट करके आ रही है ना, वो अपने प्रोपगेशन के परपेंडिकुलर है, ये तो ध्यान रखना है, ठीक है। तो उसी को इंटेंसिटी कहते हैं। इंटेंसिटी कभी भी निकालेंगे तो किसी एक पर्टिकुलर एरिया के लिए निकालेंगे, ठीक है। अब एसआई यूनिट ऑफ इंटेंसिटी क्या हो जाएगा, अब देखिए पावर, हम Sound इंटेंसिटी का मतलब पावर कह रहे हैं ना, तो क्या हो जाएगा वॉट, वॉट मतलब हुआ पावर, और पर यूनिट एरिया निकालते हैं तो वॉट पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। पर यूनिट एरिया निकालते हैं तो वॉट पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, तो वॉट पर मीटर स्क्वायर उसकी यूनिट हो गई। The unit of sound intensity is bel. अब देखिए एक चीज जानते हैं, तो Sound इंटेंसिटी को बेल में मेजर करते हैं, but one by tenth part of bel is commonly used which is termed as decibel. तो देखिए Sound के इंटेंसिटी को हम लोग बेल में मेजर करते हैं, लेकिन उसी का अगर वन बाई टेंथ पार्ट लेते हैं ना, तो उसी को हम लोग डेसिबल कहते हैं। Decibel, deci means tenth part of that bel, ठीक है, deci means tenth part of that bel. तो ठीक है, ये Sound इंटेंसिटी की यूनिट है, समझते हैं। अब इको समझते हैं। इको तो बचपन से आप सुनते आ रहे होगे। जैसे आप मान लो कहीं गए जहाँ पे बहुत लंबी लंबी खाई है, आप वहाँ जोर से जाकर चिल्लाते हैं अपने किसी क्रश का नाम, जैसे चिल्लाए तो वो रिफ्लेक्ट बैक होता है कुछ टाइम के बाद, उसी को इको कहते हैं। तो आपकी रिफ्लेक्टेड Sound को ही इको कहते हैं। तो क्या हुआ, Sound, अ Sound और sounds causes by the reflection of sound waves from a surface back to the listener is known as an echo. सीधी सी बात है, कुछ इसमें ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ब्रेनस्टॉर्म करने की जरूरत नहीं है। अब समझते हैं the impulse of a sound wave क्या होता है। The impulse of sound remains in existence for 0.1 second in mind. कोई एक Sound है ना, जैसे मैं आपकी, मैं आपका नाम लिया तो आपके ब्रेन में वो 0.1 सेकेंड तक एग्जिस्ट करता है मेरे बोलने के बाद भी, ठीक है। That is one by tenth of a second वो एग्जिस्ट करता है आपके दिमाग में, उसी को कहते हैं इंपल्स ऑफ द Sound. तो to, to hear clear echo there must be a time interval of at least 0.1 second between the original sound and reflected sound, ठीक है। तो अगर आप मान लीजिए कि आपके दिमाग में, जैसे मैंने कुछ बोला आपको, ठीक है, तो वो 0.1 सेकेंड तक आपके दिमाग में रहा, तो अगर वो है ही दिमाग में और अगर इको जो है आप चिल्लाएं वो बात फिर से आपके दिमाग में आ गई, तो क्या वो फर्क पड़ेगा क्या? तो नहीं पड़ेगा, तो सुनाई नहीं देगा इको। तो, तो कम से कम 0.1 सेकेंड ओरिजिनल Sound से डिले होना चाहिए इको का, ठीक है। तो ठीक है, ये कंडीशन है। अब सुनिए, बहुत जगह बहुत सारी चीज़ें हैं, बट 16.5 और 17 आप मान के चल सकते हो। तो एटलीस्ट 16.5 metre distance between the listener and the reflector is necessary to hear any clear echo, ठीक है। तो याद रखिएगा 16.5 मीटर डिस्टेंस चाहिए। अगर आप यहाँ खड़े हो, आप यहाँ खड़े हो मान लो, और जो मान लीजिए ये वो खाई है, तो कम से कम मिनिमम 16.5 या 17 मीटर डिस्टेंस होना ही चाहिए इको क्रिएट होने के लिए। तो ये minimum possible distance to create an echo, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब एक होता है मैक नंबर, ठीक है, जैसे अभी अग्नि 5 लॉन्च हुआ है ना, जिसकी स्पीड है 24 मैक, ठीक है, तो याद होगा आपको। कहता है it is a ratio of the speed of body, ratio कह रहा है speed of body to the speed of sound in the surrounding medium. That is Mach number क्या होगा, मैक नंबर होगा स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट, वो किस ऑब्जेक्ट किस स्पीड से जा रहा है, by speed of sound in air. तो याद रखिएगा, तो इसी को हम लोग कंपेरेटिवली कह सकते हैं। तो स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट हो जाएगा Mach number into speed of sound in in the air. तो वो सोच लीजिए कितने स्पीड से जा रहा है। तो ऑफन यूज किया जाता है मैक 1, मैक 2, इस तरीके से यूनिट इसको हम यूज करते हैं। तो मैक नंबर होता है speed of object by speed of sound in air, speed of object by speed of sound in air, ठीक है। इसी तरीके से एक होता है सबसोनिक एयरक्राफ्ट। ये क्या होता है, एक, एक एयरक्राफ्ट होता है सुपरसोनिक, एक होता है हाइपरसोनिक ऑब्जेक्ट, ठीक है। हाइपरसोनिक ऑब्जेक्ट, सबसोनिक ऑब्जेक्ट और सबसोनिक एयरक्राफ्ट। तो सबसोनिक एयरक्राफ्ट के बारे में जानते हैं, ये एक ऐसा एयरक्राफ्ट होता है जिसकी speed less than the speed of sound होती है, ठीक है। 340 मीटर पर सेकेंड इन एयर हम लोग मान के चलते हैं, ठीक है। तो ये सबसोनिक, सब का मतलब ही होता है इंटर, सुपरसोनिक मतलब ज़्यादा, वैसा object, the object with match Mach number between 1 से 5, एग्जाम्पल मिसाइल, मिसाइल्स, मैंने आपको कहा था ना अग्नि 5, अग्नि 4 मिसाइल जो सुपर मैक के स्पीड से चलती है, ठीक है। जैसे देखिए ब्रह्मोस 3 का एग्जाम्पल दिया है, बट वो आगे समझते हैं। तो अगर मान लीजिए किसी कोई एक मिसाइल की स्पीड जो है वो 4 मैक है, ठीक है, मतलब 4 टाइम्स स्पीड ऑफ Sound है, तो वो सबसोनिक एयरक्राफ्ट के स्पीड में आ जाएगी, ठीक है, सॉरी सुपरसोनिक में आ जाएगी। सबसोनिक तो कम हो जाता है ना स्पीड से Sound से, तो सुपरसोनिक स्पीड में आ जाएगी। अब हम लोग हाइपरसोनिक ऑब्जेक्ट की बात करेंगे जो कि 5 मैक से जिसकी स्पीड ग्रेटर हो जाए, ठीक है, स्पीड ऑफ दैट ऑब्जेक्ट, ठीक है। These object have whose Mach number is more than 5। Mach number का मतलब ही क्या है, स्पीड ऑफ, देखिए मैक नंबर अगर हम यहाँ से निकालते हैं तो स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, तो मैक नंबर को एम से रिप्रेजेंट करते हैं into speed of sound in air, तो Sound का स्पीड एयर में, तो याद रख लीजिए यही होगा स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट। अब कह रहा है जिसका 5 से ज़्यादा होगा मैक नंबर, तो ये 5 से ज़्यादा हो जाएगा स्पीड ऑफ Sound से, तो वो हाइपरसोनिक हो जाएगा। इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल है ब्रह्मोस मिसाइल, इसका एग्जाम्पल है ब्रह्मोस 2 मिसाइल, अग्नि प्राइम जो भी आया है रिसेंट में, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन बैंक पे, ठीक है, क्वेश्चन बैंक पे चलते हैं, क्वेश्चन खत्म करते हैं जल्दी जल्दी। ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग था, लेकिन exam में बार बार पूछा जाता है।
ठीक है, अब देखिए कह रहा है कि असेंडिंग ऑर्डर में पुट करना है speed of sound in mediums, different different medium दे रखा है, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। तो देखिए वाटर दिया है, स्टील दिया है, नाइट्रोजन दिया है, ठीक है, बढ़ते हुए क्रम में लगाना है हमें। तो हमें पता है ना कि Sound का जो होता है स्पीड वो सॉलिड ऑब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ सॉलिड ऑब्जेक्ट क्या है, स्टील है, तो स्टील आ जाएगी। तो ऑप्शन देखते हैं, ये स्टील थर्ड हो, स्टील टॉप पे चली जाएगी, तो या ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन बी होगा। दो ऑप्शन तो हम लोगों ने ऐसे एलिमिनेट कर दिया, खत्म, इसे तो मुझे देखना ही नहीं है, सोचना ही नहीं इसके बारे में, एलिमिनेशन इसी तरीके से काम करेगा। अब हम लोग देखते हैं वाटर वाटर एंड नाइट्रोजन, ठीक है। तो नाइट्रोजन क्या है, गैस है, तो गैस सबसे पहला होगा, मतलब हम लोग पूछ रहे हैं क्या असेंडिंग ऑर्डर में, तो सबसे कम स्पीड होगी नाइट्रोजन में, तो हम थर्ड को सबसे पहले नंबर पे खोजते हैं, तो यहाँ मिला और यहाँ तो नहीं मिला, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है। लुक नो फर्दर, आगे नहीं बढ़ना है, इसको एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है मुझे। अब आते हैं सेकंड ऑप्शन पे, क्वेश्चन पे। कहता है the sound will have the highest velocity in, it will be have highest velocity in steel, क्योंकि उसको कॉम्पैक्टनेस चाहिए, ठीक है। स्टील में इसकी स्पीड होती है 5950 मीटर पर सेकेंड इन आयरन में, ठीक है। अब समझ लीजिए जितनी सॉलिड होगी उतनी ज़्यादा स्पीड होगी। अगर हम लोग नॉर्मल की बात करें 331 मीटर पर सेकेंड एयर में होती है, 1531 मीटर पर सेकेंड सी वाटर में होती है, और आयरन में 5950, 5950 मीटर पर सेकेंड होती है। तो स्टील में इसी के अप्रॉक्स होगी। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, कहता है velocity of sound in air, air approximately कितनी होगी, 330 ले लो, 330 मीटर पर सेकंड होता है, कहीं कहीं 340 बोल देता है, कहीं 334 बोल देता है, तो अप्रॉक्स 340 या 330 के बीच में ही मीटर पर सेकंड उसकी वेलोसिटी होती है एयर में। ये फोर्टी सेकंड bpsc प्रीलिम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं। The velocity of sound is maximum in air में नहीं, लिक्विड में नहीं, वैक्यूम में नहीं, मेटल में। वैक्यूम में तो वो प्रोपगेट ही नहीं करेगी। आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन कह रहा है if V A, V W and V S respectively are the speed of sound in air, water and steel, तो इसमें क्या होगा? तो सिंपल सा कंसेप्ट है, स्टील वाला सबसे ज़्यादा होगा, स्टील वाला सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो स्टील वाला सबसे ज़्यादा होगा, तो हम लोग इसमें ऑप्शन खोजेंगे। तो देखिए स्टील सबसे ज़्यादा का ऑप्शन कौन कौन सा आ रहा है, तो एक ये आ रहा है, एक और तो कोई आ ही नहीं रहा है, तो ऑप्शन मेरा ये करेक्ट है। आगे बढ़ जाएंगे। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 5। अब क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं। कहता है in which medium the speed of sound is maximum at the temperature is around 20 degree Celsius. 20 degree Celsius की बात कर रही है, मतलब हमारा रूम टेम्परेचर का बात हो रहा है यहाँ पे, 20 से 22 या 22 से 25 मैक्सिमम, तो रूम का बात हो रहा है। एयर में नहीं होगा मैक्सिमम, वाटर में मैक्सिमम नहीं होगा, ग्रेनाइट में मैक्सिमम नहीं होगा, आयरन में मैक्सिमम होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि आयरन जो है मेटल है, मेटल में उसकी इलास्टिसिटी और डेंसिटी। अब देखिए यहाँ पे आप बोलोगे अरे ऐसा कैसे हो गया, फिर ग्रेनाइट में क्यों नहीं हुआ, मैं बताता हूँ। तो डेंसिटी ऑफ आयरन जो होगा ना वो ज़्यादा होगा डेंसिटी ऑफ ग्रेनाइट से, ठीक है, आप एक ग्रेनाइट को उठा लो, एक टुकड़े को, और आयरन को उठा लो, आपको पता चल जाएगा कौन किसकी डेंसिटी ज़्यादा है। ठीक है, तो ऑप्शन आयरन होगा, जितनी ज़्यादा डेंसिटी जिसकी होगी स्पीड ऑफ Sound उतना ज़्यादा फास्टर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है Sound वेव्स, Sound वेव्स सिर्फ वैक्यूम में नहीं चल सकता है। और एक चीज़ याद रखेंगे कि Sound वेव को मटेरियल मीडियम चाहिए, तो पहला ऑप्शन तो मैं ऐसे एलिमिनेट कर दूंगा, कट करो इसको। Can travel in vacuum, can travel only in solid, नहीं, लिक्विड में भी ट्रेवल कर जाता है, जिस जहाँ पे मटेरियल मीडियम मिल जाए वहाँ ट्रैवल कर जाएगा। क्या वो सिर्फ गैसेस में ट्रैवल करता है? बिल्कुल नहीं, एब्सोल्युटली करेक्ट। शर्मा जी ने गलत क्वेश्चन बनाया। ऑप्शन डी पे जाते हैं। डी क्या कह रहा है देखते हैं। Can travel both in solid and gaseous medium, absolutely correct, so answer D will be correct. मुझे नहीं लगता इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत है, मैंने इतना सारा एक्सप्लेनेशन दे दिया है कि अब कोई जरूरत नहीं है। अब देखिए Sound वेव ट्रैवल फास्टर, किस में सबसे ज़्यादा फास्टर होगा? सॉलिड में फास्टर होता है, सोचना ही नहीं है। जिसकी कॉम्पैक्टनेस, जिसकी डेंसिटी ज़्यादा, वहाँ Sound फास्टर ट्रैवल करेगी, इसलिए स्टील में सबसे ज़्यादा, आयरन में उससे ज़्यादा। In which of the following option sound may not be across, that is sound जिससे ट्रैवल नहीं करेगा, बिल्कुल वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करेगा क्योंकि वहाँ मटेरियल मीडियम नहीं है। देखिए यूपीपीसीएस प्रीलिम्स के क्वेश्चन है, क्वेश्चन की लेवल अच्छी होती है यूपीपीसीएस में, फिर भी क्वेश्चन देखिए क्योंकि रिपीटेटिव होगा ही होगा। ठीक है, अब देखिए Sound वेव ट्रैवल नहीं करता इन, कहाँ नहीं करेगा तो वैक्यूम में नहीं करेगा, सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। अब कह रहा है the walls of the hall built for music concert should, sound को एब्जॉर्ब कर ले। अगर Sound को रिफ्लेक्ट करने लगेगा ना, Sound को रिफ्लेक्ट करने तो इको सुनाई देगा, तो आप ठीक से सुन नहीं पाओगे। जो कोई सिंगर परफॉर्म कर रहा होगा या फिर कोई म्यूजिक बज रहा होगा तो आप उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाओगे ढंग से। अगर वो Sound को एम्पलीफाई कर देगा तो आप, आपके कान फट जाएगी। ठीक है, ट्रांसमिट कर देगा तो रिटर्न बैक भी तो ट्रांसमिट कर देगा तो फिर आप कोई तुक नहीं बनता है आपको कंसर्ट हॉल में जाने का। ठीक है, तो वो वॉल्स होता है नॉइज़ को एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, अब इसको हम एक और पढ़ लेते हैं। Walls of a hall built of music concert should absorb sound, most of the solid walls reflect the sound. If the walls of concert hall reflect the sound then audiences hear the echo sound. बिल्कुल, अगर रिफ्लेक्शन होगा तो इको आएगा, इको आएगा तो गूंजेगा, ढंग से आप सुन नहीं पाओगे। ठीक है, अब देखिए इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, हम लोग जानते हैं इको को क्लियर हियर, हियर करने के लिए minimum distance between the reflecting surface and the observer कितना होना चाहिए, मतलब हम जहाँ खड़े हैं और जहाँ से Sound रिफ्लेक्ट हो रही है उसके बीच में कितना होना चाहिए, तो 16.5 मीटर होना चाहिए। मैंने आपको बताया था, मीटर में याद रखिएगा 16.5 मीटर या 17 मीटर ऑप्शन दिया रहेगा। ठीक है, इसकी एक्सप्लेनेशन को देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, इतना ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं होती है General Science के केस में। अब देखिए how much sound, how much should minimum distance be, be between the source of sound and reflecting surface, echo के लिए पूछ रहा है, सेम है 16.5 होगा, ठीक है, 17 ले लेंगे अगर नहीं होगा तो 17 मीटर, क्योंकि कहीं पे Sound की स्पीड, Sound की स्पीड कहीं 340 ले लेता है, कहीं 330 ले लेता है, कहीं 335 ले लेता है, तो उसके अब उसी के अगेंस्ट में हमारा ये आंसर तैयार होगा। अब कह रहा है one important characteristic of sound is pitch which depends upon, pitch किस पे डिपेंड करती है? पिच डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी पे, हम समझते हैं।
फ्रिक-, अ, पिच क्या होती है ना कि जो फ्रीक्वेंसी की सेंसेशन होती है ना उसी को पिच कहते हैं। मतलब the sensation of frequency is known as pitch of the sound. कहते हैं हाई पिच साउंड और corresponds to a high frequency sound. अगर पिच ज़्यादा है ना, पिच याद रखिएगा, एक कीवर्ड में बताया था आपको पिच, ये जैसे ही दिमाग में आए ना तो आप फ्रीक्वेंसी समझ लेना। मैं आगे और एक चीज़ बताने वाला हूँ, इसलिए इसको की, इस कीवर्ड को मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसको दिमाग में बैठा लो, क्योंकि हम पिच के बाद फिर एम्पलीट्यूड की बात करेंगे, एम्पलीट्यूड की बात करेंगे तो उसकी, उसकी लाउडनेस की बात करेंगे। अब तो अभी मैं आपको बता दे रहा हूँ, पिच जो होता है वो फ्रिक्वेंसी से रिलेटेड होता है। फ्रिक्वेंसी ज़्यादा, पिच ज़्यादा, फ्रिक्वेंसी कम तो पिच कम, ठीक है। और लो पिच और हायर पिच का मतलब जब फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगा तो फ्रिक्वेंसी ज़्यादा हो रहा है मतलब ऑसिलेशन ज़्यादा है, number of oscillation per second ज़्यादा है उस साउंड वेव का, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं 15। कहता है टू एस्ट्रोनॉट्स हैं can not hear each, each others on moon surface because there are no atmosphere on the moon. Simple सी बात है, sound needs a material medium for its propagation. Moon पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, कोई मटेरियल मीडियम नहीं है, वैक्यूम है, so we can not talk there. Next question चलते हैं, सेम क्वेश्चन है, एक एस्ट्रोनॉट एक खुद को सुन नहीं पा रहा है, खुद के कंपेनियन को सुन नहीं पा रहा है मून पे, क्यों? क्योंकि there is no medium of sound propagation. देखिए ये क्वेश्चन पहले पूछा यूपी, यूपी पीसीएस में, एलडीए में, यूपी, यूपी या फिर किसी भी पीसीएस exam में, ये सब क्वेश्चन बहुत फ्रीक्वेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 17, consider the following statements. कहता है flute of smaller length produces waves of lower frequency, ठीक है। Sound travels in rocks in the form of longitudinal elastic waves only, गलत, दोनों गलत है, ठीक है। जो स्मॉलर फ्लूट होता है ना उसकी फ्रिक्वेंसी हायर होती है, और जो साउंड ट्रेवल करता है ना लॉन्गिट्यूडनल रॉक्स में, रॉक्स मतलब सॉलिड में बात हो रही है, तो ये longitudinal as well as transverse दोनों करेगी। मैंने आपको एक्सप्लेनेशन में बताया था, ठीक है। तो दोनों गलत है, तो नीदर वन नॉट टू। ये आई ए एस प्रीलिम्स के क्वेश्चन है 2007 के, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपके पास रहना चाहिए तभी इस, इस टाइप के क्वेश्चन कर पाओगे। मैं एक्सप्लेनेशन पढ़ देता हूँ। अब कह रहा है flute of long length produces the waves of higher wavelength, thus a flute of smaller length produce waves of higher frequency, ठीक है। Therefore statement 1 is not correct. Sound is transmitted through gases, plasma and liquid. अब गैस, प्लाज्मा और लिक्विड की बात करेंगे ना तो उसमें लॉन्गिट्यूडनल वो ट्रेवल करती है, बट अगर हम सॉलिड्स की बात करेंगे, यहाँ रॉक्स की बात हो रही थी, तो वहाँ पे दोनों, दोनों तरीके से होती है, longitudinal as well as transverse. तो याद रखना है, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये इंट्रोडक्शन ही था हमारे चैप्टर का, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। अब यहाँ पूछ रहा है, कह रहा है consider the following statement about the ultrasonic wave. Ultrasonic means Ultra means high, more than high, ultra means greater than 20 kilo hertz से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी, यही तो कह रहा है अल्ट्रासोनिक वेव। अब कह रहा है, क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ये देख लेते हैं। ये कहता है दे कैन डिस्ट्रॉय इंसेक्ट, बिल्कुल करेक्ट है। ये इतनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी है कि इंसेक्ट इससे डैमेज हो जाएंगे, इसलिए तो कहते हैं ज़्यादा जो टावर्स लग रहे हैं, फ्रिक्वेंसी अगर ऑसिलेशन बहुत बढ़ रहा है हमारे एनवायरनमेंट में, तो हनी बीज जो होते हैं ना, हनी बी, वो डैमेज हो जा रहे हैं, वो काफ़ी डैमेज हो रहे हैं, ठीक है। तो इस बात का ख्याल रखना है हमें कि हनी बीज डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि अगर हम, हमारे लाइफ का साइकिल होता है, पॉलिनेशंस फिर घटेगी, पॉलिनेशंस घटेगी तो फिर हमें, अ, ग्रैंड, फिर हमें प्लांट्स नहीं मिलेंगे, प्लांट्स नहीं मिलेंगे तो फिर अब समझ रहे हो हमारा ज़िंदगी क्या हो जाएगा। तो याद रखना है इन चीज़ों को। अब आगे बढ़ते हैं। They, they can clean clothes by removing dust, बिल्कुल सही है, ये करेक्ट है, ठीक है। They can be use to treat disease, yes, ultrasonic wave disease को ट्रीट करने के लिए होती है यूज, बिल्कुल होती है, ठीक है, जैसे इंटेस्टाइनल डिजीज को क्योर करता है। They can control automatic doors, बिल्कुल ये भी करता है। सो, ये सारे के सारे ऑप्शंस एक तरीके से एप्लीकेशंस है और एक जो उसका है डिमेरिट्स है, तो आप याद रखिएगा all, all the options are correct. So basically we should go with option D. Explanation पढ़ लेता हूँ। Sound waves are divided into three categories, बिल्कुल मैंने आपको बताया, एक ऑडिबल होता है 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, एक इंफ्रासोनिक होता है जो लेस देन 20 हर्ट्ज होगा, एक अल्ट्रासोनिक होता है जो ग्रेटर देन twenty, 20,000 हर्ट्ज होगा। बिल्कुल मैंने आपको इस ये ऑलरेडी बता चुका है और ये लिमिट को आपको याद भी रखना है। क्यों याद रखना है? Exam में डायरेक्ट पूछेगा ये क्वेश्चन, फिर कहोगे कि अरे ये तो मैंने पढ़ा था, एक वीडियो में सुना था बट मुझे याद नहीं आ रहा है। अल्ट्रासोनिक वेव्स जो होता है use to destroy insects, clean clothes by removing dust, treat diseases, control automatic doors, detection of aircraft and submarines sonar technique से, डिटर्मिनेशन ऑफ डेप्थ ऑफ सी। बात खत्म है, ये इसकी एक्सप्लेनेशन है। आपको लग रहा होगा ये क्वेश्चन तो आसान है, लेकिन ये UPPCS मेंस में पूछा गया है, बट इस क्वेश्चन के बेसिस पे आप 3-4 क्वेश्चन और सॉल्व कर सकते हो फर्दर। तो look no further, move to the next question. Ultrasonic, ultrasonic और sound वेव्स ऑफ फ्रीक्वेंसी। देखिए अल्ट्रा की बात कर रही है, अल्ट्रा मीन्स ग्रेटर होता है, तो ग्रेटर देन 20,000 हर्ट्ज, 20,000 हर्ट्ज। अब कहता है what is the audible range जो हमें सुनाई देती है ह्यूमंस के लिए, 20 से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए MPPCS का क्वेश्चन है, कितना आसान क्वेश्चन है, कोई बच्चा भी बना दे इसे। अब कहता है biotechnique in which ultrasonic wave is used. Ultrasonic wave में किस में होता है? सोनोग्राफी में। आप याद करो, मैंने आपको बताया था ना सोनोग्राफी में। चलो समझ भी लेते हैं सोनोग्राफी को, और इसको अल्ट्रासोनोग्राफी भी कहते हैं। यह important mean of clinical diagnosis है। It is diagnostic imaging technique based on the application of ultrasound. It is widely used in the field of medical science. It is mainly used to provide a variety of information about the health of a, of a mother during pregnancy, sonography during pregnancy, and the health and the development of embryo or fetus. तो ये एक तरीके का इलीगल भी है। अब आप इसके हेल्दियर डेवलपमेंट के लिए जान सकते हो, बट यहाँ सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए नहीं यूज़ करना चाहिए इसको, ये हाईली बैंड है, ठीक है। तो this is all about the question. Now moving to the next question.
अल्ट्रासोनिक के बारे में आप लोग इतना समझ रहे हो, अल्ट्रासोनिक इंपॉर्टेंट है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, कह रहा है कि bats can fly during nights and also prey, मतलब वो अपने जो इंसेक्ट्स होते हैं उसको कैच भी कर सकते हैं। वो क्यों कर पाते हैं? क्योंकि they produce ultrasonic waves and they are guided by them. तो बैट्स का एक कंसेप्ट होता है ना, मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये बैट्स उड़ रहे हैं, ठीक है, मुझे बनाने नहीं आता, तो ये अल्ट्रासोनिक वेव प्रोड्यूस करते हैं विसिल की तरह। तो ये जो होता है ना, ये एक तरीके का वेव होता है। अब यहाँ मान लो कोई एक इंसेक्ट आ गया तो इनको पता चल गया अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा डिफॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे हीट एलिमेंट दिख रहा है, तो ये सटाक से कैच किए और खा गए, समझ रहे हो। तो ये उसका मेन काम होता है बैट्स का, उन्हें दिखता नहीं है बट हाँ दे यूजेज अल्ट्रासोनिक वेव्स। तो समझ लो ये कभी अगर इनकी स्ट्रेंथ बढ़ गई तो हम और आप भी गए, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कहता है कि इस स्टेटमेंट को कंसिडर करो, द हार्ट वाइब्रेट्स एट इंफ्रासोनिक, ठीक है। अब ये पूछ क्या रहा है, पहले हम लोग ये देखेंगे। हाँ करेक्ट पूछ रहा है, करेक्ट पूछ रहा है, करेक्ट पूछ रहा है, करेक्ट, तो ठीक है आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है कि हार्ट जो है वो इंफ्रासोनिक से वाइब्रेट करता है। इंफ्रासोनिक, अब देखिए इंफ्रासोनिक का मतलब क्या हुआ, F equals to, F is less than equals to twenty hertz, sorry less than twenty hertz. तो इसकी टाइम पीरियड क्या हो जाएगी आप बताना मुझे, one by twenty hertz, one by twenty को क्या लिख सकते हो, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव सेकेंड, मतलब एक बार में क्या आपकी ऐसी बीट होती है? बिल्कुल होती है, तो ये तो सही है, बिल्कुल सही है। हम लोग आगे देखते हैं। कहता है the speed of sound is more in gas than in liquid and solid, क्या ये सही है? बिल्कुल गलत है। स्पीड ऑफ Sound ज़्यादा होती है सॉलिड में, उसके बाद लिक्विड में, फिर गैसेस में, ठीक है। तो ये बिल्कुल कट गया, तो इसको काटने के लिए मैं रेड सिंबल दे देता हूँ। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं। कहता है Mach number is use to describe the speed of sound, बिल्कुल सही है। अल्ट्रासोनिक, इंफ्रासोनिक, ये सब हम लोग सुपरसोनिक ऑब्जेक्ट को मेजर करते हैं मैक नंबर से, ठीक है। अब तो, तो पहला सही है, तीसरा सही है, चौथे की बात कर लेते हैं। कहता है ultrasonic sound has frequency more than twenty thousand hertz, बिल्कुल सही है। तो वन थ्री फोर करेक्ट है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है इन स्टेथोस्कोप जो डॉक्टर्स यूज करते हैं, the sound of patient's heart beat reaches the doctor's ear by, कैसे पहुंचता है? तो हम लोग इसके ऑप्शंस देखते हैं पहले। कहता है multiple diffraction of sound, diffraction होगा, multiple reflection of sound, diffraction मतलब क्या हुआ, एब्जॉर्ब हो जाता है, तो पोलराइजेशन ऑफ Sound और मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ Sound बिल्कुल गलत है। तो एक चीज समझिए, रिफ्लेक्शन होगा ना, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होगा ना, तभी Sound क्लियर पहुंचेगा, क्योंकि उसमें रिफ्लेक्शन में ना एनर्जी लूज नहीं होती है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लो ये एक सरफेस है, कोई एक वेव आया, इस पर टकराया, इसका कुछ पार्ट जो है ना वो इसको कहते हैं रिफ्लेक्टेड वेव, ठीक है। और मान लो अगर कुछ पार्ट इसका एब्जॉर्ब हो गया, एब्जॉर्ब हो गया, इसको कहते हैं एब्जॉर्ब्ड और रिफ्रैक्टेड।
ठीक है। तो मान लो ये एक्स रुपीज़ था, ये वाई एब्जॉर्ब हो गया, तो यहाँ कितना आया एक्स माइनस वाई, तो इसकी स्ट्रेंथ तो कम हो गई ना। बट अगर ये ना आए, ये रिफ्लेक्शन ना आए, रिफ्लेक्टेड वेव आए ही ना, तो एक्स इक्वल्स टू एक्स जितना आया उतना चला गया, तो मतलब उसकी एनर्जी ज़्यादा है। तो रिफ्लेक्शन होना चाहिए, रिफ्लेक्शन और एब्जॉर्प्शन नहीं होना चाहिए अगर आपको क्लियर Sound सुनना है तो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे। कह रहा है which one of the following is the effect of, of flight of supersonic jet. Which one of the following is the effect of flight of, इसकी क्या इफेक्ट हो सकती है सुपरसोनिक की? तो एक से जान लीजिए, एयर पॉल्यूशन तो वो क्रिएट करेगा नहीं, करता भी है तो कम। आई डिजीज़ क्यों करेगा आई डिजीज़, वो तो सुपरसोनिक स्पीड से जा रहा है, तो डिप्लेशन इन ओजोन करता है वो। इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं। कहता है a jet is a machine for turning fuel into thrust, वो फ्यूल को थ्रस्ट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 पे। तो कह रहा है डेसिबल यूज्ड टू मेजर, तो किसको मेजर करता है? Sound in atmosphere is used by decibel, decibel means one by tenth of bel, ठीक है। ये इंटेंसिटी ऑफ Sound मेजर करने में यूज होता है, मैंने पहले ऑलरेडी बता रखा है। Decibel unit is use to measure sound intensity. आगे बढ़ते हैं, सेम क्वेश्चन रिपीट होगा। देखिए यूपीपीसीएस में पूछा है, इससे पहले वो MPPCS में पूछा है 2005 में, फिर उसके बाद आपको उत्तराखंड लोअर, लोअर सब पीसीएस में पूछा है। Decibel unit is used in measure the intensity of, sorry intensity of heat नहीं, इंटेंसिटी ऑफ Sound. देखिए exam में भी ऐसा होता है, तो इस चीज़ का ख्याल रखना हमें, ठीक है। अब कह रहा है what is the decibel level of sound produce by two person in conversation. तो याद रखिएगा जो डेसिबल लेवल होता है वो 30 डेसिबल होता है। <clears throat> अब एक चीज़ याद रखिएगा, इस टेबल को आपको एकदम ये समझ लेना है कि ये तो इस, इसको आपको याद करना है क्योंकि ये exam में पूछता है, ठीक है। अगर कन्वर्सेशन है तो 30 डेसिबल के अराउंड होता है। विस्परिंग का धीरे धीरे फुसफुसाहट करके बोलना में बाईस, 15 से 20 डेसिबल होता है। नॉर्मल कन्वर्सेशन में 30 से 60 डेसिबल लगता है। <clears throat> अगर हम एंगर, गुस्सा में बात करें तो 70 से 80 डेसिबल होता है। ट्रक मोटरसाइकिल में लगभग 90 से 95 डेसिबल होता है। और हम लोग इंस्ट्रूमेंट फैक्ट्री की बात करते हैं तो 100 से 110 डेसिबल होता है। जेट प्लेन की सबसे ज़्यादा 140 से 150 डेसिबल होता है। तो ये टेबल को आप याद कर लो, और नहीं भी याद करो तो रिलेटिवली समझो कि अगर हम धीरे बोलेंगे तो 15 से 20 होगा, नॉर्मल 30 से 60 होगा। तो रिलेटिवली कैसे भी करके आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये exam में पूछता है, मैक्सिमम exam में पूछेगा ये। <clears throat> अगर वो उनको क्वेश्चन थोड़ा टफ करने का या फैक्चुअल करने की जरूरत पड़ी तो। <clears throat> अब कह रहा है कि एक नॉइज़ लेवल है 100 डेसिबल का, वो किसको कॉरस्पॉन्ड करेगा? सिंपल सी बात है, एक मशीन शॉप से करेगा। क्यों? क्योंकि अभी देख लो आप, मैंने अभी जस्ट बताया है आपको।
<clears throat> इंस्ट्रूमेंट फैक्ट्री के आसपास 100 से 110 डेसिबल का नॉइज़ प्रोड्यूस होता है। तो ठीक है, समझ गए, आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है कौन सा ऐसा जो है जो रिप्रेजेंट करेगा decibel level of rusting of rustling of tree leaves in normal circumstances. याद कीजिए, मतलब झरझराहट जो हवा होती है ना, हवा चलती है जो धीरे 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 लीव्स की आवाज़ आती है, वो तो 20 डीबी के आसपास होगा। <clears throat> ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब कहता है as per W H O, World Health Organization, the safe noise level for a city is, एक शहर के लिए सेफ नॉइज लेवल क्या है, तो लगभग 45 डीबी है। ये एग्जैक्ट फैक्चुअल है, इसमें आप कुछ कर सकते हो, कोई लॉजिक काम करेगा क्या, नहीं करेगा। लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो आप 100% गलत करके आओगे, अगर आपको पता है तो ये कभी गलत नहीं करके आओगे। तो 45 डीबी है, डेसिबल है, ठीक है। अब समझते हैं the tolerable limit of noise, एक ऐसा लिमिट जो टॉलरेट है, जो हमारा ईयर टॉलरेट कर सकता है ह्यूमन बीइंग के लिए, कितना है, तो वो 85 डेसिबल तक है। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में पूछा है, कहता है the intensity of sound in normal conversation is 30 to 60 decibel. <clears throat> The sound of 50 decibel is enough to wake up a sleeping person. To remain continuously in the sound of 80 decibel proves to be harmful. तो 80 डेसिबल से जो ईयरफोन लगाते हैं ना, उसको फुल नॉइज में नहीं सुनना चाहिए। 90 decibel is the maximum limit of tolerate any noise by human being, इससे ज़्यादा टॉलरेट नहीं हो पाता है। <clears throat> अब चलते हैं, कह रहा है sound above what level in decibel is considered as hazardous noise pollution. तो 80 डेसिबल से ज़्यादा हुआ तो हैजार्डस हो जाता है। याद रखिए 80 डेसिबल से ज़्यादा होगा तो वो हैजार्डस हो जाता है, इससे हियरिंग लॉस हो जाता है, टोटल लॉस ऑफ हियरिंग भी हो सकता है, ब्लड सर्कुलेशन बदल जाएगा, ब्रीदिंग पैटर्न चेंज हो जाएगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है, याद रखना है। तो 80, 80 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब कह रहा है which one of the following unit is use to measurement of noise pollution. Noise pollution के लिए हम लोग डेसिबल यूज़ करते हैं। The optimum sound level of human being is, याद रखना है। अब इस क्वेश्चन में 80 के आसपास दिया नहीं है तो हम लोग 60 डीबी मार के चल देंगे आगे। <clears throat> ठीक है, 60, 80 से ज़्यादा होगा तो बहुत ज़्यादा डैमेजिंग है, तो 80 से ज़्यादा 90 तो है नहीं, क्योंकि ये ऑप्टिमम साउंड लेवल पूछ रहा है, मैक्सिमम हम कहाँ तक सुनना पसंद करेंगे, तो 60 डेसिबल। आगे बढ़ते हैं, <coughs> ठीक है। अब देख लीजिए, मैंने आपको बताया था ना, एक पिच जो होगा वो फ्रिक्वेंसी से रिलेटेड होगा, तो लाउडनेस रिलेटेड होगा एम्पलीट्यूड से, इसको ध्यान रख लीजिए। पिच रिलेटेड था, मैंने आपको बताया था फ्रिक्वेंसी से, तो loudness of sound is measured in terms of following, तो वो मेजर्ड है एम्पलीट्यूड से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है a worker was working on a rail track, a boy at a distance holds his ear near the rail track, this boy was able to hear sound of the blow of workman twice, it is because of. देखिए <clears throat> कह रहा है एक ट्रैक जा रहा है, ठीक है, <clears throat> यहाँ पे एक, एक वर्कर काम कर रहा है और वो हथौड़े से इस पर प्रेस कर रहा है। यहाँ पे आप बैठे हो कान लगा के, आप अपने कान लगा के यहाँ बैठे हो, जब यहाँ ब्लो करता है तो ये मान लीजिए 2 किलोमीटर डिस्टेंस पे है, ये इसको देख नहीं पा रहा है लेकिन ये आवाज़ सुन पा रहा है, ये इसको नॉइज़ आ रहा है, वो जो ब्लो कर रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जो पटरी है ना, ये बनी होती है मेटल की, और इसमें Sound प्रोपगेट होता है फास्टर, लगभग 5000, हम मान लेते हैं एवरेज 5000 मीटर पर सेकेंड के स्पीड से, तो आराम से सुनाई दे दे रहा है, ठीक है। सॉलिड में उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होती है। तो अब इसकी ऑप्शंस देख लेते हैं क्या है। कह रहा है this <clears throat> the speed of sound is greater in steel than in air, बिल्कुल यही ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, कुछ इसमें एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है मुझे। <clears throat> अब देख लेते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है which of the following statement is are true in relation to sound wave. यहाँ ट्रू रिलेशन पूछ रहा है <clears throat> तो हम लोग देख लेते हैं। अब देखिए स्टेटमेंट्स क्या कह रहा है। स्टेटमेंट कह रहा है, statement 1, speed of sound decreases when we go from solid to gaseous state. बिल्कुल सही है, 100% सही है। सॉलिड की ज़्यादा होती है, सॉलिड की ज़्यादा, फिर होगी लिक्विड की, लिक्विड में स्पीड की Sound, फिर होती है गैसियस की, प्लाज्मा की, फिर गैसियस की। तो आप सॉलिड लिक्विड गैस में भी देख लो। तो पहला तो सही है स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट देख लेते हैं। कह रहा है in any medium as we decrease the temperature the speed of sound increases. ये तो बिल्कुल गलत है, ये ज़रूरी नहीं है। ऐसा है क्या कि जब हम टेम्परेचर इंक्रीज डिक्रीज करते हैं तो मेरा Sound बढ़ जाता है? ऐसा नहीं है। जब गैसियस मीडियम में आप टेम्परेचर बढ़ता है, जैसे हमारे यहाँ जैसे, जैसे समर सीजन आता है तो हमें नॉइज़ की स्पीड ज़्यादा हो जाती है, वेलोसिटी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। स्टेटमेंट थर्ड क्या कह रहा है, speed of sound is less in aluminium medium than in glass medium. ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, बिल्कुल गलत है। एल्यूमिनियम में ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू ग्लास, क्योंकि ग्लास जो है एमॉर्फस सॉलिड है, एल्यूमिनियम जो है वो मेटल है, ठीक है। तो स्टेटमेंट 1 ही सिर्फ करेक्ट है, तो यहाँ ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ये छत्तीसगढ़ पीसीएस का क्वेश्चन है, आप समझ सकते हो क्वेश्चन की लेवल, बस बेसिक क्लियर होना चाहिए, क्वेश्चन तो बनेगा ही बनेगा। <clears throat> अब देखिए, when a sound wave move, goes from one medium to another, the quantity of that remains unchanged is, ऐसा कौन सा क्वांटिटी जो अनचेंज रह जाता है? ये क्वेश्चन बार बार bpsc पूछती है, ठीक है। तो याद रखिए frequency never changes, amplitude change हो जाएगी, <clears throat> स्पीड चेंज हो जाएगी, वेवलेंथ चेंज हो जाएगी, but frequency never changes. So option A will be correct. इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। कहता है when sound wave goes from one medium to another its frequency usually remains same because it is like a driven oscillation and maintain the frequency of the original sources. Frequency of oscillation from original sources maintain रखना है, while its speed and wavelength are changed. The amplitude of sound is also changing at decrease with distance from the source. बिल्कुल जितना दूर जाएंगे आवाज़ कम आएगा, धीरे धीरे बढ़ेंगे आगे तो और पीछे चला जाएगा। आप आ जाते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 42 पे। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन लग रहा है मुझे क्योंकि ये सिविल सर्विसेज का है, है ना। ऐसा है क्या? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं। कह रहा है when the same tone is played on sitar and in the flute, the, the sound produced can be distinguished from each other because of the difference in देखिए एक टर्म होता है क्वालिटी जो डिफ्रेंशिएट करता है, ठीक है। तो क्वालिटी विल डिफ्रेंशिएट। अगर हम सेम टोन प्ले करेंगे ना, सेम टोन जैसे जनगण मन प्ले कर रहे हैं सितार पे या फ्लूट पे, दोनों में क्वालिटी की डिफरेंस होती है, ठीक है, यही होता है। अब देखिए हम इसको समझ लेते हैं। तीन फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। लाउडनेस जो कि इंटेंसिटी बताती है, <clears throat> लाउडनेस एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करेगी। देखिए ये याद रखना है आपको, ये एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करेगी। अगर हम पिच की बात करेंगे तो पिच डिपेंड करेगी फ्रीक्वेंसी पे। क्वालिटी याद रखिए डिफ्रेंशिएट करती है, <clears throat> ठीक है। तो ये तीनों याद रहना चाहिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है। हल्का सा कंफ्यूजन होता है तो कोई ट्रिक बना के रख लीजिएगा, <coughs> ठीक है। अब आगे करते हैं। कह रहा है the basic unit of sound is called, simple सी बात है, फोनोमन्स, फोने, फोनेमिज, याद रखिएगा फोनोन मतलब ही होता है Sound, फोनोन मतलब Sound होता है, ठीक है। तो देख लेते हैं, phone, phonemes is the basic unit of sound, phonology कहते हैं बेसिक स्टडी ऑफ Sound को। It is smallest unit of sound that may cause a change of meaning within a language but that does not have meaning by itself. Question number 44 आते हैं, असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है, असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि reverberation mainly feels in a large churches and in the other large building. आप बहुत बड़े बिल्डिंग में जाओगे ना तो रिवर्बरेशन का मतलब होता है कि जब मल्टीपल रिफ्लेक्शन होगा ना Sound का, तो बार बार Sound रिफ्लेक्ट होकर आपके कान तक आएगी ना, उसी को रिवर्बरेशन कहते हैं, ठीक है। रिवाइब्रेशन भी समझ सकते हो इसको आप। तो हाँ, असर्शन इज द इज करेक्ट, अच्छी, अच्छी ऑप्शन है। रीजन पे जाते हैं। <clears throat> रीजन कह रहा है the walls, the roofs and the ground may cause multiple sound reflections. Yes, this is the correct explanation. The reason is also the correct explanation of the given assertion, so option A is correct. <coughs> Sorry, आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। कह रहा है वाइडली यूज में a widely used musical scale called diatonic scale have C, have 7 frequencies. Diatonic है तो 7 कैसे हो सकता है भाई, बिल्कुल नहीं। <clears throat> तो 1 इनकरेक्ट है, नाम से ही पता चल रहा है इनकरेक्ट है। कह रहा है the frequency of the tone सा रे गामा, सा रे गामा तो is 256 hertz and that of सा रे गामा पा धा नी हैज 512 हर्ट्ज। देखिए कितना फैक्चुअल क्वेश्चन है। अगर आपको इतने फैक्ट्स याद करने पड़ेंगे कि सारे के सारा जितने भी डायोटोनिक लैंग्वेजेस हैं म्यूजिक सिस्टम में आपको याद करना पड़ेगा, तो एक बार आपको ये क्वेश्चन देख के जाना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं देखे हो तो आप बहुत डैम श्योर हो कि आपको exam में गलत करोगे ये क्वेश्चन को, ठीक है। तो यहाँ दोनों इनकरेक्ट है, हम एक्सप्लेनेशन रीड कर देते हैं। <clears throat> देखिए कह रहा है the most common musical scale is a diatonic, diatonic scale. It consist of a series of 8 notes. सा रे, सा रे गामा, देखिए सा रे गामा पा धा नी सा, तो कितना हुआ 4 और 4 8, ठीक है। <clears throat> और इसी 8 नोट्स को टोन्स भी कहते हैं। And the ratio between the last and the first note is two is to one. तो लास्ट और फर्स्ट वन को अगर लेंगे तो टू इज टू वन हो जाएगा, इसको और इसको लेंगे तो टू इज टू वन हो जाएगा, ठीक है।
It therefore called an octave. तो लास्ट और फर्स्ट को लेंगे तो ऑक्टेव हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> The major diatonic scale consist of notes with frequency in the ratio, frequency की रेशियो रहती है one, nine by eight, a five by eight. तो इतना याद करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, आपको बस इतना याद रखना है। <clears throat> द हायर फ्रिक्वेंसी सा, सबसे ज़्यादा हायर फ्रिक्वेंसी सा की होती है, is called the octave of the lower S A. तो जो सबसे पहला होता है उसकी सबसे हायर होगी और सबसे लोएस्ट सा जो सबसे लास्ट वाला होता है उसका होता है। तो if the frequency of first note सा इज सेट टू बी दो सौ छप्पन हर्ट्ज, दो सौ छप्पन हर्ट्ज अगर इसको हम सेट करते हैं, देन द नोट नी, सा रे गामा पा दा नी, नी का हो जाएगा आपको four eighty hertz, that is fifteen by eight. ये कंप्लीट स्केलिंग चेंज होगी। अब ये क्वेश्चन इतना टफ बनाया गया था, आपको लगता है टफ क्यों? क्योंकि इसके आपको ये सारे फैक्टर्स को आपको याद करना पड़ेगा। अगर रेशियो याद है हर में, <clears throat> जैसे देख लीजिए पहले का फ्रिक्वेंसी मैं आपको समझाता हूँ, अगर आप याद कर सको तो ठीक है, अदरवाइज मैं तो, मुझे तो मुश्किल होता है ये याद करने में। मान लो पहले का एक्स हर्ट्ज इसकी फ्रिक्वेंसी ले लेते हैं सारे का, सा का, तो रे का कितना हो जाएगा एक्स इंटू नाइन बाई एट, सारे गा का कितना हो जाएगा x into five by four frequency, समझ रहे हो? तो ऐसे आपको याद रखना पड़ेगा, ये सीक्वेंस को याद रखना पड़ेगा। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं। कह रहा है when TV is switched on तो क्या होगा? तो ऐसा होता है क्या कि टीवी ऑन किए, Sound बाद में आई और <clears throat> और दिखा बाद में विजुअल्स, ऐसा नहीं होता ना। हाँ, ऐसा तब होगा जैसे थंडरस्टॉर्म की बात करते हैं तो पहले आपको लाइट दिखती है, फिर, फिर आवाज़ आती है थंडरस्टॉर्म की। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होती है स्पीड ऑफ थंडर Sound की, ठीक है। बट यहाँ पे केस वो नहीं है, यहाँ पे audio and video both start simultaneous. But हाँ, अगर हम पुरानी टीवीओ की बात करें ना, तो पहले क्या होता था, Sound पहले आया फिर धीरे धीरे वीडियो आता था। तो हम पुरानी टीवी की बात नहीं कर रहे, अब हम लोग ऑटो सिंक्रोनाइजर यूज़ करते हैं जो कि ऑडियो भी सिंक्रोनाइज कर देता है वीडियो के साथ। तो जैसे ऑडियो आएगा तभी वीडियो आएगा। तो ये हम लोग साइंस का कमाल है। <clears throat> अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे। कहता है in television broadcast the picture signals are transmitted by, picture signal किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है? तो ये होता है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन के द्वारा। तो सिंपल सी बात है, पिक्चर सिग्नल जो होती है वो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन से होती है, ट्रांसमिट होती है। और अगर हम Sound ऑडियो सिग्नल की बात करें तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन से होती है। याद रखिएगा, picture signal, picture signal by amplitude modulation and frequency modulation होगा, उससे ऑडियो सिग्नल होगा। Question number 48 and question number last, the technique use to transmit audio signal in television broadcast is, audio की बात हो रही है तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होगा, यही हमारा है, ये दो चीज़ को याद रखिएगा। तो this is all about the sound chapter. तो ये कंप्लीट हो गया Sound चैप्टर। आप मेरे को फीडबैक दीजिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको लगता है कि हाँ सही में ये कंटेंट सही है। मैं ऐसे बहुत सारे कंटेंट लाने वाला हूँ, ढेर सारा कंटेंट आएगा और सारे Ghatnachakra मैं कराऊंगा। इवन आप जो बोलोगे, डिमांड करोगे, वो भी मैं पढ़ा दूंगा। तो उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। Thank you for this.